हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग Kshetriya raajya panjab एवं मैसूर से संबंधित सभी प्रश्नों को इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। तो आइए इसके नोट्स को पढ़ते हैं। रंजीत सिंह का जन्म 13 नवंबर 1780 को सुकरचकिया मिसल में हुआ था, जिसके मुखिया महासिंह थे। नेक्स्ट पॉइंट है, महाराजा रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच अमृतसर की संधि 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को हुई थी। उसने अर्थात रंजीत सिंह ने 1818 ईस्वी में मुल्तान को, 1819 ईस्वी में कश्मीर को और 1834 ईस्वी में पेशावर को जीता था। नेक्स्ट पॉइंट है, सत्रह ईस्वी में अफगानिस्तान के शासक जमान शाह थे, जिसने पंजाब पर आक्रमण किया था। कब किया था? तो सत्रह ईस्वी में। वे जब वापस जा रहे थे तो उनकी तोप चिनाब नदी में गिर गई थी। किसकी तोप चिनाब नदी में गिर गई थी? जमान शाह की, जिसे रंजीत सिंह ने निकलवाकर वापस भिजवा दिया, जिससे खुश होकर जमान शाह ने उसे अर्थात रंजीत सिंह को लाहौर पर अधिकार करने की अनुमति दे दी थी। वहीं अगला पॉइंट है, सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में रंजीत सिंह ने तत्काल लाहौर पर अधिकार कर लिया तथा उसे अपनी राजधानी बनाया। जमान शाह ने उन्हें राजा की उपाधि दी थी। तो इसे आप याद रखेंगे कि किसने राजा रंजीत सिंह को राजा की उपाधि दी, तो जमान शाह ने, और लाहौर का अपना सूबेदार मान लिया। नेक्स्ट पॉइंट है, रंजीत सिंह ने 1805 ईस्वी में अमृतसर को भी भंगी मिसल से छीन लिया और उसके बाद पंजाब की राजनैतिक राजधानी लाहौर और धार्मिक राजधानी अमृतसर दोनों ही उसके अधीन आ गई। तो इसे आप यह क्वेश्चन बना सकते हैं कि पंजाब की राजनैतिक राजधानी कौन? तो पंजाब की राज, राजनैतिक राजधानी रंजीत सिंह ने लाहौर को बनाया और धार्मिक राजधानी अमृतसर को बनाया था। आगे है, रंजीत सिंह एक योग्य शासक था। उन्होंने कहा था, ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली थी, अर्थात रंजीत सिंह का केवल एक आंख था, जिस कारण उसने अपने आप को प्रोत्साहित करने के लिए यह सोच रखा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्म को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। आगे है, अफगान अमीर शाह शुजा ने रंजीत सिंह को कोहिनूर हीरा प्रदान किया था। इसे आप जरूर याद रखेंगे कि रंजीत सिंह को कोहिनूर हीरा किसने दिया था, तो अफगान अमीर शाह शुजा ने। नेक्स्ट है, अठारह ईस्वी में रंजीत सिंह की मृत्यु के बाद उसका पुत्र खड़क सिंह सिंहासन पर बैठा था। यह भी प्रश्न आ सकता है कि रंजीत सिंह के बाद सिंहासन पर कौन बैठा, तो उसका पुत्र खड़क सिंह। इसे अफीम खाने की आदत थी, अर्थात रंजीत सिंह के पुत्र खड़क सिंह को अफीम खाने की आदत थी। इसके शासनकाल के दौरान शीघ्र ही दरबार में दो विरोधी दल संधावालिया सरदार जो कि चैत सिंह, अतर सिंह, लहना सिंह तथा उनके भतीजे अजीत सिंह और डोंगरा बंधुओं ध्यान सिंह, गुलाब सिंह और सुचेत सिंह की प्रतिद्वंदिता के कारण पंजाब में अराजकता फैल गई थी। आगे है, चिलियावाला का युद्ध 13 जनवरी अठारह ईस्वी को लड़ा गया। कब लड़ा गया? 13 जनवरी अठारह ईस्वी को। इस युद्ध में अर्थात चिलियावाला युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व लॉर्ड गफ ने किया था तथा सिख सेना शेर सिंह के नेतृत्व में लड़ी गई। यह युद्ध अनिर्णित अर्थात इसका कोई निर्णय नहीं हुआ। इस युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी था। नेक्स्ट पॉइंट है, महाराजा दिलीप सिंह सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। यह प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है कि सिख साम्राज्य के अंतिम शासक कौन थे, तो इसके अंतिम शासक महाराजा दिलीप सिंह थे। उन्होंने अर्थात दिलीप सिंह ने 1843 से अठारह ईस्वी तक शासन किया था। दिलीप सिंह ने सिख धर्म को छोड़कर ईसाई धर्म को अपना लिया था। इन्होंने रूस की यात्रा भी की थी। इनका निधन अठारह में अक्टूबर माह में पेरिस अर्थात फ्रांस में हो गया था। इनकी अंत्येष्टि इंग्लैंड में ही हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट है, अठारह ईस्वी में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध की समाप्ति पर अंग्रेजों द्वारा पंजाब का विलय कर लिया गया तथा दिलीप सिंह को पेंशन देकर बाद में ब्रिटेन भेज दिया गया था। आगे है, पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के बाद लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ उनचास ईस्वी में पंजाब पर शासन करने के लिए तीन लोगों की एक परिषद का गठन किया, जिसमें सर हेनरी लॉरेंस को अध्यक्ष बनाया गया और बाकी दो थे जॉन लॉरेंस तथा चार्ल्स ग्रेनविले मानसेले को सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। अब आगे है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ सॉरी सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी के बीच हुआ था, अर्थात 1767 के से 1769 ईस्वी के बीच हुआ था। इस युद्ध में हैदर अली की विजय हुई, जो कि टीपू सुल्तान के पिता थे। इस दौरान अंग्रेज गवर्नर वेरेल्स थे। युद्ध 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को मद्रास की संधि के द्वारा समाप्त हुई थी। तो आप लोग याद रखेंगे, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का समय सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी था, जिसमें मोहम्मद सॉरी हैदर अली की विजय हुई थी। इस युद्ध की समाप्ति 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मद्रास की संधि के द्वारा हुआ था। दूसरा है द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, जिसका समय 1780 से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी के दौरान हुआ था। हैदर अली के सॉरी हैदर अली ने निजाम तथा मराठों के साथ मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध एक मोर्चा बनाया था। जुलाई 1780 में हैदर अली ने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया तथा कर्नल बेली के अधीन अंग्रेजी सेना को हराकर अर्काट पर अधिकार कर लिया था। इसी दौरान टीपू ने हेक्टर मुनरो की सेना को पोलिलूर नामक स्थान पर हरा दिया था। तो यह क्वेश्चन भी बहुत आता कि टीपू सुल्तान ने मुनरो को कहाँ हराया, तो पोलिलूर नामक स्थान पर। अब आगे है सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हैदर अली का सामना अंग्रेज जनरल आयरकुट से हुआ था, जिसने पोर्टो नोवा, पोलिलूर तथा सोलिंगुर ने सॉरी सोलिंगुर में हैदर अली को परास्त कर दिया। कब? दिसंबर सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में हैदर अली की मृत्यु के बाद टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष जारी रखा तथा अंततः अर्थात लास्ट में मैंगलोर की संधि से द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का समापन हुआ।
नेक्स्ट है, टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया एवं यहाँ जैकोबिन क्लब की स्थापना की और उनका सदस्य बना। साथ ही उसने अपनी राजधानी में फ्रांस और मैसूर की मैत्री का प्रतीक स्वतंत्रता का वृक्ष रोपा था। किसने रोपा था? तो टीपू सुल्तान ने। टीपू सुल्तान ने अपने समकालीन विदेशी राज्यों से मैत्री संबंध बनाने तथा अंग्रेजों के विरुद्ध उनकी सहायता प्राप्त करने के लिए ईरान, कुस्तुनतुनिया, जिसे आधुनिक इस्तांबुल कहा जाता, अफगानिस्तान और फ्रांस आदि को दूत मंडल भेजे थे और आधुनिक रीति पर दूतावासों की स्थापना की थी। तीसरा है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, जो कि 1790 से बिरानवे ईस्वी के बीच लड़ा गया, का अवसान अर्थात समापन श्रीरंगपट्टनम की संधि द्वारा हुआ था, जो कि मार्च सत्रह को हुआ था। इस संधि में अंग्रेजों की सेना से कॉर्नवालिस तथा मैसूर से टीपू सुल्तान शामिल थे। टीपू सुल्तान चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान अंग्रेजों से लड़ते हुए मारे गए। कब मारे गए? 1799 को। इसके कुल के सदस्य को वेल्लोर में कैद कर लिया गया तथा इस युद्ध के समय अंग्रेजी सेना को वेलेजली और स्टुअर्ट ने अपना नेतृत्व प्रदान किया था। मैसूर को जीतने की खुशी में आयरलैंड के लॉर्ड समान सॉरी लॉर्ड समाज ने वेलेजली को मार्की वश की उपाधि प्रदान की थी। युद्ध के बाद अंग्रेजों ने मैसूर की गद्दी पर पुनः अडियार वंश के एक बालक कृष्णराज को बिठा दिया था तथा कनारा, कोयम्बटूर और श्रीरंगपट्टनम को अपने राज में मिला लिया। आगे है बेगम समरू। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण मेरठ के निकट सरधना में करवाया था। बेगम समरू के पति एक यूरोपीय वाल्टर रेनहार्ट सॉम्ब्रे थे, जिन्होंने कई रियासतों को सैन्य सेवाएं प्रदान की थी। सॉम्ब्रे को बंगाल के नवाब नजम खां ने सहारनपुर के रुहेला सरदार जबता सॉरी जाब्ता खां को हराने में प्रमुख भूमिका सॉरी प्रमुख भूमिका के कारण सरधना की जागीर प्रदान की थी। अपने पति की मृत्यु के बाद बेगम समरू सरधना की शासिका बनी थी। तो आइए चलते हैं अब इसके प्रश्न कोश को देखते हैं। इसमें पहला प्रश्न है, रंजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित था कौन था सम्मिलित? तो श्रीनगर। रंजीत सिंह का जन्म तेरह नवंबर 1780 को सुकरचकिया मिसल के मुखिया महासिंह के घर हुआ था। महाराजा रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को अमृतसर की संधि हुई थी। संधि का तत्कालिक प्रभाव यह हुआ कि रंजीत सिंह का सतलज पार के सिख राजाओं के ऊपर प्रभुत्व जमाने का सपना टूट गया। परंतु दूसरी ओर जैसा कनिंघम ने कहा कि रंजीत सिंह को पश्चिम दिशा में प्रसार करने की खुली छूट मिल गई थी। उसने 1818 ईस्वी में मुल्तान, 1819 ईस्वी में कश्मीर और 1834 ईस्वी में पेशावर को जीत लिया। इस प्रकार प्रश्नगत विकल्पों में श्रीनगर रंजीत सिंह के राज में सम्मिलित था। अब अगला प्रश्न है, रंजीत सिंह का संबंध किस मिसल से था? तो रंजीत सिंह का संबंध सुकरचकिया मिसल से था। आगे है, रंजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? तो पुनः वही प्रश्न है, सुकरचकिया मिसल से। अगला प्रश्न है, महाराजा रंजीत सिंह के राज की राजधानी कहाँ थी? तो इसके राज की राजधानी लाहौर थी। सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में अफगानिस्तान के शासक जमान शाह ने पंजाब पर आक्रमण किया। वापस जाते समय उसकी तोपें चिनाब नदी में गिर गई। रंजीत सिंह ने उन्हें निकलवाकर वापस भिजवा दिया। उस सेवा के बदले जमान शाह ने उन्हें लाहौर पर अधिकार करने की अनुमति दे दी। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में रंजीत सिंह ने तत्काल लाहौर पर अधिकार कर लिया तथा उसे अपनी राजधानी बनाया। अब अगला प्रश्न है, राजा रंजीत सॉरी राजा रंजीत सिंह ने किस स्थान पर अदालत आला की स्थापना की? तो इसका उत्तर है लाहौर में। रंजीत सिंह की न्याय व्यवस्था कठोर थी। राज्य की सर्वोच्च अदालत का नाम अदालत आला था। यह अदालत लाहौर में स्थित थी। रंजीत सिंह स्वयं उसके प्रधान न्यायाधीश थे। अब अगला प्रश्न है, रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था किससे? तो इसका उत्तर है शाह शुजा से। पंजाब अहमद शाह अब्दाली के साम्राज्य का भाग था, परंतु 1773 ईस्वी में उसकी मृत्यु के बाद मुल्तान, कश्मीर इत्यादि कुछ छोटे-छोटे भागों को छोड़कर शेष पर सिख मिसलों का अधिकार हो गया। उधर अफगानों के आंतरिक झगड़ों के कारण रंजीत सिंह को अपनी स्थिति दृढ़ करने का अवसर मिल गया। 1880 ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली का पौत्र शाह शुजा काबुल की गद्दी पर बैठा, परंतु उसके भाई शाह महमूद ने शक्तिशाली बरकजई सरदारों फतेह खां और दोस्त मोहम्मद की सहायता से उसे 1809 ईस्वी में विस्थापित कर दिया तथा स्वयं कश्मीर और पेशावर पर अधिकार कर लिया। इसी अवसर पर शाह शुजा ने काबुल का राज्य प्राप्त करने के लिए रंजीत सिंह से सहायता मांगी और उन्हें कोहिनूर हीरा भेंट किया।
अब आगे है, निम्नलिखित में किसने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं स्वयं, सॉरी, मैं सभी धर्मों का एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंखें छीन, सॉरी, दूसरी आंख की रोशनी ले ली। तो इसका उत्तर है महाराजा रंजीत सिंह। रंजीत सिंह का जन्म 13 नवंबर 1780 को सुकरचकिया मिसल के मुखिया महासिंह के घर हुआ था। वह 12 वर्ष की थे, सॉरी, 12 वर्ष के ही थे कि उनके पिता का स्वर्गवास हो गया। सत्रह सौ बिरानवे से सत्रह सौ संतानवे ईस्वी तक एक प्रतिशासन परिषद अर्थात काउंसिल ऑफ रेजेंसी, जिसमें उनकी माता सास और दीवान लखपत राय थे, ने शासन कार्य चलाया। सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में उन्होंने समस्त कार्यभार स्वयं संभाल लिया। रंजीत सिंह ने लाहौर पर 1799 ईस्वी में, अमृतसर पर 1805 ईस्वी में तथा फरीदकोट, मालेर, कोटला और अंबाला पर 1808 ईस्वी में विजय प्राप्त की थी। रंजीत सिंह एक योग्य शासक था। उन्होंने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली है। अब अगला प्रश्न है, महाराजा रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? तो इसके उत्तराधिकारी खड़ग सिंह थे। अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में रंजीत सिंह की मृत्यु के बाद उसका पुत्र खड़ग सिंह सिंहासन पर बैठा था। अब अगला प्रश्न है, सिख राज का अंतिम राजा कौन था? तो सिख राज का अंतिम राजा दिलीप सिंह था। महाराजा दिलीप सिंह सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। उन्होंने 1843 से अठारह सौ उनचास ईस्वी तक शासन किया था। अब अगला प्रश्न है, पंजाब के पूर्व महाराजा दिलीप सिंह के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, अर्थात 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को उनका निधन पेरिस में हो गया था। पंजाब के पूर्व महाराजा दिलीप सिंह का निधन 22 या फिर कुछ स्रोतों के अनुसार 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को पेरिस में हो गया था। से सभी कथन असत्य हैं। दिलीप सिंह ने सिख धर्म छोड़कर ईसाई धर्म को अपनाया था। इन्होंने रूस की यात्रा भी की थी। इनकी अंत्येष्टि इंग्लैंड में हुई थी। अब अगला प्रश्न है, सिख साम्राज्य का अंतिम शासक कौन? तो इसका अंतिम शासक अभी जस्ट हम लोगों ने पढ़ा, दिलीप सिंह।
अब अगला प्रश्न है, पंजाब के विलय के पश्चात पंजाब पर शासन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन तीन की परिषद का सदस्य नहीं था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए और डी। अब आइए चलते इसके विस्तार को पढ़ते हैं। पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के बाद लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ उनचास ईस्वी में पंजाब पर शासन करने के लिए तीन लोगों की एक परिषद का गठन किया था, जिसमें सर हेनरी लॉरेंस को अध्यक्ष बनाया गया, जॉन लॉरेंस और चार्ल्स ग्रेनविल मानसेल को सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। वहीं आगे है एच एम इलियट तथा रॉबर्ट मॉन्टगोमरी इस परिषद से संबंधित नहीं थे। अब अगला प्रश्न है, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में कौन विजयी हुआ? तो इसका उत्तर है हैदर अली। आप लोग चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन 1755 में डिंडीगुल मैसूर में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की थी? तो इसका उत्तर है हैदर अली ने। 1742 ईस्वी में वेंकट राय के नेतृत्व में मैसूर सेना ने डिंडीगुल पर विजय प्राप्त की थी। 1755 ईस्वी में मैसूर के महाराजा ने स्थिति को संभालने के लिए हैदर अली को डिंडीगुल भेजा था। 1755 ईस्वी में हैदर अली ने डिंडीगुल पर कब्जा कर लिया और इस किले को एक सैन्य चौकी में बदल दिया। बाद में हैदर अली मैसूर का वास्तविक शासक बन गया और 1777 ईस्वी में उन्होंने पुरसीन मीर साहिब को डिंडीगुल का गवर्नर नियुक्त कर दिया। अब अगला प्रश्न है, ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टो नोवा के युद्ध में हराया था? तो इसका सही उत्तर है सर आयर कुट। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हैदर अली का सामना अंग्रेज जनरल आयरकुट से हुआ था। उसने पोर्टो नोवा के युद्ध में हैदर अली को हराया था। अब आगे है, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई? तो टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में बनाई थी। टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया एवं यहाँ जैकोबिन क्लब की स्थापना की और उसका सदस्य बना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय शासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किया था? तो इसका उत्तर है टीपू सुल्तान ने।
अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान ने ब्रिटिश सेना को 1780 में हराया था, कहाँ? तो इसका उत्तर है पोलिलुर में। हैदर अली एवं टीपू सुल्तान ने मराठों तथा निजाम के साथ एक समझौता कर लिया तथा फ्रांसीसी सहायता का वचन ले लिया तथा कर्नाटक पर जुलाई 1780 में आक्रमण करके अर्काट पर अधिकार कर लिया। उसके बाद टीपू सुल्तान ने हेक्टर मुनरो की सेना को पोलिलुर नामक स्थान पर हरा दिया। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? तो इसका उत्तर है टीपू सुल्तान के साथ। आप लोग चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। अब अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारा गया? तो इसका उत्तर है 1799 को। निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित है? तो आप लोग पढ़िए। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, अर्थात चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध टीपू पराजित किया गया और युद्ध के मध्य दिवंगत हो गया। अब अगला प्रश्न है, बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण कहाँ करवाया? तो इसका उत्तर है सरधना में। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण मेरठ के निकट सरधना में कराया था। आगे है, निम्न कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सही नहीं है, बाकी सभी सही है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बतलाइए कि उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, अर्थात केवल तीन सही है। अर्थात पलासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा था, बाकी सभी गलत है। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।